आज मैं आपसे बहुत ही आसान, क्विक, टेस्टी एंड बहुत ज़्यादा कम तेल में बनने वाली रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जिसे आप व्रत में भी खा सकते हैं। साबूदाना को मैंने भिगो के रख दिया था रात को ही और सुबह एक कप साबूदाना मैंने मिक्सी जार में ले लिया है। बिना पानी के अब इसे हम पल्स मोड पे पीसेंगे। तो अगर आप ऑफिस जाते हैं सुबह सुबह व्रत का खाना अगर आपको बनाना है तो टेंशन नहीं लीजिए, ये आप बना सकते हैं बहुत ही कम घी में। इसमें हम डालेंगे आटा। तो मैं यहाँ राजगिरे का आटा ले रही हूँ, आप इसके बदले सिंघाड़े का आटा भी ले सकते हैं। तो पाँच चम्मच मैं डाल रही हूँ, नॉर्मल जो घर पे चम्मच होती है उसी चम्मच से मैंने पाँच चम्मच डाल दिया है, पाँच से छः चम्मच आप ऐड कर सकते हैं। अब मैं इसमें डालूंगी फ्रेंड्स एक चौथाई कप के आसपास पानी, जो कप से मैंने साबूदाना लिया था, और इसे एक बार चला लेंगे। फिर से मैंने थोड़ा सा पानी ऐड किया है एक चौथाई कप के आसपास और इसे मैं अच्छी तरह से पीस लूँगी। तो इस टाइप की कंसिस्टेंसी का बैटर हमें मिल जाएगा। बहुत ज़्यादा पानी एक बार में भी नहीं डालिएगा। इसे एक बर्तन में निकाल लेंगे और ये देखिए इस तरह से स्टिकी स्टिकी सा ये हमारा जो बैटर है वो रेडी हो जाएगा। मिक्सी जार में पानी लेते हुए थोड़ा सा पानी और ऐड कर लूँगी और इसे अच्छी तरह से मैं मिक्स कर लूँगी। बहुत ही झटपट रेसिपी है, यूनिक रेसिपी है, ज़रूर ट्राई करिएगा। एक चम्मच मैंने जीरा डाला है, सेंधा नमक आपके स्वाद अनुसार डाल दे, हरी मिर्च इसमें चॉप करके डाल दी है, हरा धनिया ऐड कर ले और थोड़ा सा लेमन जूस ऐड ज़रूर करें। और मैं इसमें डाल रही हूँ कुटी हुई मूंगफली जो रोस्टेड है और थोड़ा सा जिंजर। कोई भी चीज़ जो आप नहीं खाते उसे आप टोटली स्किप कर सकते हैं। दो उबले हुए आलू को मैंने चॉप करके ऐड किया है, चॉप करके ही ऐड करिएगा। एक अलग नाश्ता है, अलग टेक्सचर आपको मिलेगा, बहुत ही मज़ेदार ये रेसिपी है। एक मिनट के अंदर ये पक भी जाता है फ्रेंड्स, इतना ज़्यादा झटपट वाली रेसिपी है। इसमें चिली फ्लेक्स ऐड कर रही हूँ, थोड़ा सा पानी और ऐड कर रही हूँ क्योंकि काफ़ी गाढ़ा लग रहा है। तो पानी की क्वांटिटी डिपेंड करता है कि आपने जो आटा डाला है उसकी क्वालिटी कैसी है। ये देखिए इस टाइप की कंसिस्टेंसी हमें चाहिए। अब आटा डाला है तो पाँच मिनट बस कवर करके इसे रखेंगे। अगर आपको जल्दबाजी है तो आप गर्म पानी में इसको बांध लें। अब इसके साथ परफेक्ट जाने वाली एक डिप शेयर कर रही हूँ जो आप व्रत में एंजॉय कर सकते हैं। तो पनीर ले लें, जितना पनीर लिया है उतना ही आपको काजू लेना है। नॉर्मल काजू है, सोक नहीं किए हुए हैं मैंने। और यहाँ ब्लैक पेपर पाउडर मैंने इसमें डाल दिया है। आप थोड़ा सा शुगर डाल दें ताकि टेस्ट बैलेंस हो। नमक डाल दे स्वाद अनुसार। एक चम्मच सफ़ेद तिल ऐड कर रही हूँ और दो तीन ड्रॉप लेमन जूस के ऐड कर ले। थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा ऐड कर ले और चार से पाँच बड़े चम्मच के करीब दूध ऐड करके इसे पीस ले। ये हमारा बहुत ही हेल्दी मेयो बोल सकते हैं, डिप बोल सकते हैं, चटनी बोल सकते हैं, जो व्रत में आप एंजॉय कर सकते हैं वो रेडी है। आप भजिए वगैरह के साथ भी इसे एंजॉय कर सकते हैं। चलिए डिप रेडी है और हमारा बैटर भी अच्छी तरह से रेडी हो चुका है। इसे बनाना शुरू कर लेते हैं। तो पैन को आपको हल्का सा बस देसी घी से ग्रीस कर लेना है, इतना ही घी लगने वाला है फ्रेंड्स। अब मैं चम्मच के हेल्प से इसके छोटे छोटे पैनकेक्स बना रही हूँ। आप चाहे तो बड़ा सा एक चीला भी बना सकते हैं, बट ये छोटे छोटे कुक भी जल्दी हो जाते हैं, दिखने में भी अच्छे लगते हैं और सर्विंग के लिए भी परफेक्ट रहते हैं। तो मैंने छोटे छोटे इस तरह से पैनकेक सारे बना लिए हैं।
एक से डेढ़ मिनट लगता है फ्रेंड्स इसे पकने में, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है। ये देख सकते हैं इतने क्यूट और टेम्पटिंग लग रहे हैं। सच बताना, देखते ही मुंह में पानी आया कि नहीं और बनाने का मन हुआ कि नहीं, ये भी बताइएगा। अब चलिए इसके ऊपर मैं डाल रही हूँ कुटी हुई मूंगफली। मुझे मूंगफली का टेक्सचर बहुत पसंद है, इसलिए मैं डाल रही हूँ। आप इसके बदले सफ़ेद तिल भी ऐड कर सकते हैं। इसे हल्का सा दबा देंगे ताकि ये निकले नहीं। और बस थर्टी टू फोर्टी सेकेंड्स एक साइड लगता है फ्रेंड्स, मीडियम फ्लेम पे पका रही हूँ। और थोड़ा सा मैं घी ऊपर से ब्रश कर रही हूँ एकदम ना के बराबर। और ये देखिए परफेक्ट कलर आया है, झटपट बन जाते हैं फ्रेंड्स, एक से डेढ़ मिनट लगता है एक एक बैच को होने में। तो है ना बहुत ही बढ़िया और इजी एंड क्विक रेसिपी। तो इस तरह से आप ज़रूर ट्राई करें। हमेशा साबूदाना वड़ा वगैरह खाते हैं, उससे अच्छा हेल्दी खाए, थोड़ा अच्छा खाए और कुछ अलग और नया भी खाए, कुछ हटके बनाए इस बार आप व्रत स्पेशल रेसिपी में। तो सारे मैंने बना लिए हैं, चलिए अब झटपट से इसे सर्व करते हैं हमारे अंदाज़ में। तो इसको मैंने प्लेटिंग कर लिया है और गर्मा गर्म इसे एंजॉय करें, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। इनफैक्ट ठंडे भी अच्छे लगते हैं ये, बट गर्मा गर्म मुझे ज़्यादा पसंद है। और ये जो स्पेशल डिप मैंने शेयर की है, ये व्रत में तो आप खा ही सकते हैं, वैसे भी आप ज़रूर बनाएं, बहुत ज़्यादा हेल्दी है। मायोनीज़ खाने से अच्छा आप ये डिप बना के रखें, एक हफ्ते तक आप इसे फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं और जब चाहें इसे एंजॉय कर सकते हैं। तो देखिए ऊपर से क्रिस्प, अंदर से सुपर सॉफ्ट, बहुत ही डिलीशियस और नई तरीके की रेसिपी आपको कैसी लगी इसके लिए कमेंट करिए। तब तक के लिए like, share and subscribe my channel. Till then take care, bye bye.